अस्सलामुअलैकुम। जी स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको पता है कि यूनिवर्सिटी ने अनाउंस किया है कि आप अपने डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करवाएँ और उसके लिए एक शेड्यूल जारी कर दिया है। तो 28 नवंबर से लेकर 4 दिसंबर तक आप अपने डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। और आपने जाना कहाँ है, मैं आपको अभी एक लिस्ट दिखाता हूँ कि कौन-कौन से कैंपस में आप जा सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन के लिए। ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिन्होंने फाल 2023 में एडमिशन लिया है, वो अपने documents, original document and attested photocopies लेकर अपने लिस्टेड कैंपस में जाकर अपनी वेरिफिकेशन कराएँ और वहाँ पर आपका बायोमेट्रिक होगा। इसके लिए आपने लेके क्या जाना है अपने साथ? Two attested documents photocopy, two passport size blue background की picture, original CNIC, original document, matric, FA, BA, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन हो वो आपने अपने साथ लेके जानी है। और ये आपने सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक ऑफिस का टाइम है। आप अपने लिस्टेड कैंपस में जाकर वहाँ पर अपनी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल और फोटोकॉपी साथ ले जाकर उनको बायोमेट्रिक करवा सकते हैं। और उसकी डेट जैसे कि उन्होंने बताई है कि 28 नवंबर से हम स्टार्ट करेंगे और 4 दिसंबर तक टाइम है। अब मिसाल के तौर पे कि आप किसी और सिटी में मौजूद हैं और आपका जो एडमिशन है वो किसी और सिटी में है, लेकिन अभी जॉब के सिलसिले में आप लाहौर, मुल्तान, इस्लामाबाद, कराची कहीं और पर मौजूद हैं, तो क्या किया जाए? तो आप इस लिस्ट के हिसाब से आप अपनी जो जिस सिटी में आप मौजूद हैं उसके हिसाब से आप वहां जाकर अपने बायोमेट्रिक करा सकती हैं। हर सिटी का इन्होंने मेंशन कर दिया है, एड्रेस भी, फ़ोन नंबर भी और सारा, जैसे कि कराची का है, बहावलपुर, चिनियोट, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुल्तान, गुज्जर खान, ये सारे सिटीज़ हैं जिनका आपने विज़िट करके अपनी डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करवा सकते हैं।
और इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। क्यों? कि आपके मिड इम्तहान में एंट्री पॉसिबल नहीं हो सकती जब तक आप अपनी डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन ना करें। जैसे कि आपको मालूम है कि इस दफ़ा जब एडमिशन हुए थे तो उन्होंने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और फोटोकॉपी नहीं मांगे थे, तो तमाम बच्चों ने सिर्फ पीडीएफ फॉर्मेट में या पिक्चर फॉर्मेट में अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करवाए थे। लिहाजा उस वक्त आपकी बायोमेट्रिक भी नहीं हो सकी। अब वो आपके असल डॉक्यूमेंट देखेंगे, वेरीफाई करेंगे और अटेस्टेड डॉक्यूमेंट अपने पास रखेंगे और आपकी बायोमेट्रिक होगी। बायोमेट्रिक का हर बंदे को पता होता है कि बायोमेट्रिक क्या चीज़ होती है, तो बायोमेट्रिक होगी। इस तरह से आप नादरा के रिकॉर्ड में आ जाएंगे। इसका आपको भी बहुत फ़ायदा है। आप किसी भी कंट्री में जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, सिर्फ आपका थंब इम्प्रेशन लगने से आपकी पूरी जो है ना क्वालिफिकेशन की डिटेल्स आ जाएगी कि आपने कब कहाँ से क्या कितनी डिग्री पढ़ी और क्या क्वालिफिकेशन की और अब आपका क्या स्टेटस है। ये सारी ऑनलाइन नादरा के रिकॉर्ड में सेव हो जाएगी और इसको कहते हैं बायोमेट्रिक। तो इस ज़िमन में आपका तमाम का तमाम डाटा ऑनलाइन हो जाएगा और आप अपने डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करवाएं और जल्द अज जल्द जैसे आपको दफ्तर की मसरूफियात से टाइम निकले आप अपने नियरेस्ट सिटी में जाकर, जैसे कि ये के पी के है, ये बलूचिस्तान है, ये के पी के है, ये सिंध है और ये पंजाब है। पंजाब में ये लाहौर का है और ये मुल्तान का है रीजन और ये इस्लामाबाद का रीजन और ये साहिवाल का रीजन। इनके तमाम एड्रेसेस आपके सामने आ रहे हैं। इन इन एड्रेस पे जा सकते हैं। लेकिन अगर आपके आप रह कहीं और रहे हैं और जॉब कहीं और कर रहे हैं, जैसे कि अक्सर बॉयज़ का मुझे राब्ता हुआ तो वो कह रहे हैं वो सर जी हम तो रहते कहीं और हैं और हम पढ़ कहीं और रहे हैं, तो उसमें आप अपने करीब तरीन जो आपके हैं वहाँ चले जाएं। जैसे कि ये वी जी ए ज़ीरो वन है, आप अपने नियरेस्ट जो आपका है आप वहाँ पे भी जा सकते हैं। लेकिन इस लिस्ट में जो मौजूद हैं आपने उनमें जाना है, ना कि किसी भी कैंपस में नहीं। इस लिस्ट के हिसाब से, ये लिस्ट मैं आपको बार बार दिखा रहा हूँ, आपने इस लिस्ट के हिसाब से अपने करीब तरीन जो भी है वहां पे जाना है। मिसाल के तौर पे झेलम में है metro trade centre market Jhelum, मिसाल के तौर पे गुजरांवाला में है नियर कंगनी वाला, फैसलाबाद में है वेस्ट कैनाल रोड फैसलाबाद। अगर आप ननकाना साहब में हैं तो ननकाना साहब वाले इस कैंपस में जाना है। अगर आप रायविंड में हैं तो रायविंड वाले इस कैंपस में जाना है। अगर आप बहावल नगर में हैं तो बहावल नगर के इस कैंपस में जाना है। अगर आप पेशावर में हैं तो के पी के में हैं तो आपने इस कैंपस में जाना है V B T zero one में। और अगर आप पेशावर के दूसरे में देखा जाए तो वहाँ पर ये है campus, opposite board office Peshawar. तो एनीवे आप अपने हिसाब से अपने करीब तरीन जो आपका इस लिस्ट में मौजूद है उसमें जाकर अपनी बायोमेट्रिक फौरी तौर पे करवा लें और अपने तमाम ओरिजिनल और अटेस्टेड डॉक्यूमेंट को अपने साथ लेके जाएं और ये प्रोसेस आपका 4 दिसंबर तक हो जाना चाहिए ताकि आप अपने मिड टर्म एग्ज़ाम में बआसानी अपीयर हो सकें और आपकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ तक के लिए खुदा हाफिज़। आपके जहन में कोई क्यूरी हो, कोई सवाल हो तो आप हमसे मैसेज भी कर सकते हैं और हमारा वेबसाइट को लाइक करें और हमारी किसी भी क्यूरी को इसको आप हमें कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, हमारे साथ राब्ता कर सकते हैं, हम आपको मुकम्मल गाइड करेंगे। यहाँ तक के लिए खुदा। जब आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर आपकी प्रोफाइल में शो होता है फॉर्म नंबर। वो फॉर्म नंबर आप यहाँ से देखकर वहां लिख सकते हैं। एलएमएस की प्रोफाइल को खोलने के लिए अपनी तस्वीर पर क्लिक करना है तो वहां पर आएगा प्रोफाइल, स्टूडेंट प्रोफाइल, जैसे कि ये लिखा हुआ है। स्टूडेंट प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आएगा आपका ये ये हिस्सा और यहाँ पर आपका फॉर्म नंबर लिखा होगा जी। और ये कहते हैं कि write admission form number V U I D on the top corner of the each document. जो आपने डॉक्यूमेंट की फोटो स्टेट करवानी है उसके टॉप कॉर्नर पे आपने नुमाया तौर पर V U L M S का आईडी लिखना है या एडमिशन फॉर्म का नंबर लिखना है। अगर आपको एलएमएस का आईडी पता है वो लिखें और अगर आपको फॉर्म का नंबर भी पता है तो वो लिख दें। फॉर्म का नंबर कहाँ से पता चलेगा? मिसाल के तौर पे ये आपका फॉर्म नंबर है, ये आपका स्टूडेंट एलएमएस की प्रोफाइल में जाते हैं तो वहां पर जब आप क्लिक करते हैं अपनी तस्वीर के ऊपर तो वहां पर नीचे आता है।